हाई एव्रिवान आई होब की आपसे बहुत अच्छे अपनी लाइफ में और हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत हैं फैसगी कंसाल्जिंट और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कैनेडा के बारे में कैनेडा की तरफ से बहुत अच्छी ख़बर है हमारे भारत के लोग जो इस टाइम कैना में रहते हैं जिनके पास विजिटर वीजजा है अब वो अपना वर्क पर्मिर्ट अप्लाई कर सकते हैं कैनडा में रहते हुए और यह बौट अच्छी ख़बर है और आपके पास जो इस time deadline है वो है 31 अगस्त यानि कि 31 अगस्त से पहले पहले आप अपने visitor visa को work permit में convert कर सकते हैं तो मैं यह पूरी news आपको online दिखा कर confirm कर दो ताकि उसके बाद आप अपना work permit easily apply कर सकते हैं आप देख सकते हैं पनी स्क्रीन पर यह है Government of Canada की official website और यह पे पूरा description दिया है अपर पढ़लेते हैं पूरी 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 नियुस आप देख सकते हैं यह पर लिखा है 1st April 2021 यह बिल्कु लेटेस्ट नियूस आपके लिए यह लिखा है इसलिए कर्णा ओर में आपके लिखा देख सकते हैं अब इसलिए पास एक अच्छा मौका है कि वह अपने विजिटर स्टेटर्स को वर्क पर मिल्कु आपके इसलिए है और यह जो देट पहले कम थी लेकिन अब इसको बढ़ा कर चैन आप इस श्यूर्ट आप में अगश 31 अगस्ट तक कर दिया गया यानि कि 31 अगस्ट तक अभी आपके पास टायम है इस टायम एपरिल चल रहा है में जून जुलाइ अगर यानि कि फोर मन्स है तो यह बहुत अच्छा मौक आपके पास आगे लिखा है while all visitors in Canada can apply for an employer specific work permit under the public policy only those who held a work permit in the last 12 months may request interim authorization to work यानि कि simple है जो भी लोग Canada में स्टेम रह रह रहे थे और जिनके पास employment थी जो visitor visa पर थे उनके पास भी मौका है कि वो authorization to work interim request कर सकते हैं इसके लावा this public policy has also been expanded to all to allow any visitor who has a valid job offer to apply for an employer specific work permit regardless of the date they initially entered Canada तो यह बहुत अच्छी खबर है कि यह जो public policy ने लांच की थी last year अब उसको expand कर दिया गहा है सभी visitors जिनके पास visitor visa था और इससे कोई फरक नी पढ़ता कि वो Canada में किस time enter किया गया था यानि कि कभ वो Canada में आया था visitor visa पर यहां पर लिखा हुआ है regardless of the date they initially entered Canada तो यानि कि जो भी इस time होगा इंडिया के लोग Canada में रहते हैं जिनके पास temporary residence permit है वो सब अप्लाइ कर सकते है work permit के लिए make sure करो कि आपको job मिल जाए तो आपको employer specific work permit मिल सकता है जो भी आपकी job होगी उसके according आपको contract मिलेगा so I hope यह पूरी news आपको समझ में आ गई है कि आप आपके पास मौका है 31 अगस्ते पहले आप Canada में रहकर job पा सकते हो और अपना जो status उसको change कर सकते हो visitor visa से उसको work permit में यहां पे लिखा है convert कर सकते हो तो it's a very big news for everyone who is living in Canada तो I hope कि यह आपको समझ में आगे पुरी स्टोरी तो आप अप्लाई कर सकते है बहुत चार महने के आपके पास time है और I hope कि आपको work permit मिल जाएगा अगर आपके यह news पसंद आई तो please इसको like करना share करना हमारे youtube चैनल को subscribe कर लेना bell icon button को press 0 करना ताकि आपको daily news देखने को मिलती रहे कैना के बारे में so thank you so much आपके खीमती time का best of luck and take care always